हाय गाइस, सो आज के इस Video में मैं आपको बताने वाला हूँ कि मारुति सुजुकी के Infotainment System में आप वीडियोस को कैसे प्ले कर सकते हैं। ये बहुत ही इजी है। बस सबसे पहले आपको जो भी वीडियोस प्ले करने हैं उन वीडियोस को आपको एक पेन ड्राइव में डाउनलोड करके रख लेना है और ये पेन ड्राइव आपको यहाँ पे इंफोटेनमेंट के लिए दिया हुआ यूएसबी पोर्ट में अपनी पेन ड्राइव को इंसर्ट कर देना है ऐसे। और इसके बाद जैसे ही आपकी पेन ड्राइव इंसर्ट हो जाएगी, जैसे कि यहाँ पे इंसर्ट हो चुकी है, आपको मीडिया बटन पे क्लिक करना है ऐसे। और जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे यूएसबी पे ऑप्शन डार्क हो चुका है। जैसे ही आप इस यूएसबी को प्ले करेंगे, सो ये देखिए जैसे कि गाइज ये Video प्ले होना स्टार्ट हो गया है, क्योंकि इस पेन ड्राइव में मैंने ऑलरेडी वीडियोस को रख रखा था। सो ये डायरेक्टली वीडियोस इसने स्टार्ट कर दिए प्ले। सो गाइज आपने देखा कि कैसे आप पेन ड्राइव के थ्रू आप अपने मारुति सुजुकी के Infotainment System में वीडियोस प्ले कर सकते हैं। और गाइज मैं आपको ये बता दूं, आपके Video तभी तक प्ले होगा जब तक आपका पार्किंग ब्रेक लगा हुआ है। जैसे ही आप अपने पार्किंग ब्रेक को हटा देंगे तो Video आपका रुक जाएगा। ये सेफ्टी फीचर होता है मारुति सुजुकी कार्स में। और जैसे ही आप अपने पार्किंग ब्रेक को दोबारा से पुश कर लेंगे, आप पार्किंग ब्रेक पुश करने के बाद आप जैसे ही इसको प्रेस करेंगे, ये देखिए Video दोबारा से प्ले होना स्टार्ट हो गया। सो, अगर ये Video आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसको Like, share और comment ज़रूर करें और हम और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आप आगे भी इसी तरीके के और भी वीडियोस आपको मिलते रहें। Thank you very much.